बड़ी खबर महराश को लेके है जहाँ पर कोरोना ने अब तक के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये है दरसल एक साल में पहली बार 57,000 से ज्यादा केस सामने आए देश में एक दिन में आए कुल संक्रमण में आधे महराश में केस रिकॉर्ड किये गए है 24 गंटे में महराश में कोरोना से 222 लोगों की मौत हुई है मुंबाए, पुणे, ठाडे, नाकपुर और नासिक में हालात काबू से बाहर है कोरोना पर काबू करने के लिए ठाकरे सरकार ने कई अहम फैसले भी ले लिये है एक साल में पहली बार 57,000 से ज्यादा केस महराश में रिकॉर्ड किये गए है जो की कुल संक्रमण में आधे महराश से बताए जा रहे है और श्रद्धा चतुरवेदी दिल्ली से मेरी सेयोगी लाइव स्वक जुड़ चुकी है श्रिवांगी ठाकुर भी है मुंबाई से वो जानकारी दे रही है श्रिवांगी हाँ 50% वो केसे जो की टोटल नंबर्स में सिर्फ महराश के सक्ती की बात कर दी गई है नई गाइडलाइन्स भी जारी कर दी गई है लेकिन ग्राउंड पर क्या आपको नजर आ रहा है कि उस सक्ती का पालन किया जा रहा है देखे पुनिमा जो सक्ती इनोंने अभी लगाए है वो आज रात आट बजे से लगेंगे लेकिन ये देखना वाकई दिल्चस्प होगा कि वीकेंड लॉक्डाउं जिसे मिनी लॉक्डाउं यहाँ पर कहा जा रहा है इसे के साथ-साथ जो वीकडेज हैं उसमें जो रिस्टिक्शन लगाए हैं उसके बाद क्या मामले कम होते हैं या नहीं क्योंकि कम्प्लीट लॉक्डाउन नहीं है इसलिए जो संक्रमन का चेन है उसको तोड़ना बहुत मुश्किल होगा और राजे सरकार भी एक ट्राइल ले रही है इस वक्त की वीकिन लॉक्डाउन लगा कर देखते हैं अगर केसिस कम होते हैं तो ऐसे में आर्थ वैवस्ता पर भी इसका आसर नहीं पड़ेगा करोना के मामले भी कम हो जाएंगे इसलिए इंतिजार करना होगा और देखना होगा कि आखिर वीकिन लॉक्डाउन की बाद क्या मामले कम होते हैं वही दूसरी और आपको बता दे कि अब तक मुंबई में सबसे जादा यानि 11,000 से जादा मामले पिछले 24 घंटे में सामने आए हैं और ये चौकानी वाले नंबर्स हैं इसके बावजूद लगातार हम जूह चौपाटी गिरगाउं चौपाटी तमाम जो इलाके हैं वहां की तस्वीरे दिखा रहे हैं और लोग इतने बे परवा हैं ऐसा लगता ही नहीं कि कुरोना एक्जिस्ट भी करता है मुंब साथ दिन के लिए फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौ बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्ष पर